जहें दोस्तों, मैं एरवाटन्स आरके शाक्या आप लोगों का नेचर टेल्स में स्वागत करता हूँ जैसा कि आप लोगों को मौलुम है कि करोना बाइरस अभी खतम नहीं हुआ है और जल्दी खतम होने वाला भी नहीं है, तो हमें इसी के साथ जीना सीखना है इसके लिए हमें अपना इमून सिस्टम मजबूत करके रखना पड़ेगा तो हम कैसे अपना इमून सिस्टम मजबूत कर सकते हैं इसके लिए आयूश मंत्राले ने कुछ दिसान देश जारी किये हैं जिनके बारे में आज मैं आपको पताऊंगा चिकित्सा पद्धती में बीमारी को ठीक करने के दो तरीके हैं नमबर एक सीधा बीमारी को ठीक करने की दवा देना नमबर दो शरीर की प्रतिरोधक छमता को बढ़ाना चूंकि करोणा बायरस की अभी तक कोई दवा नहीं बनी है इसलिए हमें दूसरे तरीके पर ध्यान देना पड़ेगा शरीर की प्रतिरोधक छमता डिफेंस सिस्टम इसे ही यमून सिस्टम भी कहते हैं ये क्या है कैसे कारी करता है और इसे हमें कैसे मजबूत बनाना है यह है प्राक्रतिक सिस्टम, यमून सिस्टम हमारे सरीर में ऐसे बनाया हुआ है जो बीमारी के बाइरस को मारता है और हमारे सरीर की बीमारी से रक्षा करता है इस इमून सिस्टम को मैं इस तरह से समझाना चाहता हूँ चुक मैं डिफेंस सर्विस से समधित हूँ ठीक उसी की तरह से समझाना चाहता हूँ कि जिस तरह से सीमा पर फौज अपने दुस्मन को अंदर नहीं आने देती है और उसको घुसने से पहले ही वहीं पर मार कर खतम क ठीक उसी तरह से ये हमारा defense system, immune system कारी करता है जैसे ही virus बीमारी का हमारे शरीर में अंदर प्रिवेस करने की कोशिश करता है तो उसे मार देता है और उसका record रखता है जिससे कि ये virus दुबारा अगर हमला करता है तो उसको मारने में आसानी हो जाती है जिस तरह से फाउज को रसद और गोला वारूत की जरूरत पड़ती है उसे मजबूत करने के लिए ठीक उसी तरह से immune system को मजबूत करने के लिए इसके लिए हमें कुछ में बिसेश चीजों की जरूरत पड़ती है जिनके बारे में हम बता रहे है immune system को हमें निरंतर मजबूत करना पड़ता है जैसा कि कहा गया है कि बच्चों और बुज़ूर्गों का immune system कमज़ोर हो जाता है इसलिए कोविड 19 से उनको ज्यादा खत्रा है तो उनके immune system को भी हमें बढ़ाना है आयूस मंत्राले ने अपनी बेब साइट पर कि पीडिएफ डाल रखा है जिसमें immunity measures बढ़ाने के बारे में दिया हुआ है सबसे पहले साधरान उपाय है कि हमें सबसे अधिक गरम पानी पीना चाहिए पूरे दिन में लगवक साथ से आठ ग्लास पानी पी लेना चाहिए जो गरम पानी पीने से हमारी भोजर नली साफ हो जाती है और आगे एक्षन जल्दी होने लगता है पाचन क्रिया तेज हो जाती है जिससे यमून सिस्टम के जो अंग है वो एक्टिव हो जाते हैं आगे बता रहे हैं कि प्रद्दिन हमें कम से कम 30 मिनट के लिए योग करना चाहिए प्राणायाम करना चाहिए और मेडिटेशन करना चाहिए मिनिस्ट्री आफ आयूस ने अपने बेव साइट में जैसे बताए हैं योगा एट हॉम, इस्टे एट हॉम, इस्टे सेफ के अनुसार हमें योगाशन करना चाहिए अगला है कि हमें अपने खाने में मसाले अधिक यूज करना चाहिए, जिसमें है, खल्दी है, जीरा है, धनिया है और लहशन है, इसकी मात्रा हमें अधिक कर देनी चाहिए फिर आगे आयर्वेट से समदित कुछ चीजें बताई हैं, जैसे हमें चवन प्रास डेली एक चम्मच फुल मॉर्निंग में लेना चाहिए, जो डियाविटिक पैसेंट होते हैं, उनको सुगर फ्री चवन प्रास लेना चाहिए अगला ड्रिंक हरवल्टी हमें चाय कॉफी छोड़ देना चाहिए, और हरवल्टी बराना चाहिए, जिसमें तुलसी, दालचीनी, सौट, मुनक्का, डाल करके जो हम बनाते हैं, और इसको दिन में दो बार पीना चाहिए, और स्वाद के साथ से इसमें हम गुल मिला सकते हैं, और लेमन जूस मिला सकते हैं, अगला है कि हमें दूद को गोल्डन कलर में करके पीना है, तो एक ग्लास में आधा चम्मच, जो ये आधा चम्मच है, इतना खल्दी एक ग्लास में के दूद में डाल करके, गुनवना पीना चाहिए, इसके अलावा, कुछ आयूरबेद के कुछ प्रोसीजर हैं, जो बताए हुई हैं, जो हमारा नाशिका है, इसको हमें साफ कैसे करना है, इसके अंदर कोकोनट ओयल अत्वा घी को नतनों में, दोनों नतनों में शुवय और साम को डाल लेना चाहिए, जिससे ये सुसन, जो सांस लेने की प्रडाली में सुसन नलियां हैं, वो साफ हो जाएंगे, एक थेरैफी बताई हुई है, ओयल पुलिंग थेरैफी, जिसमें एक टेबल स्पून कोकोनट ओयल को मुह में रख करके, इसको पीना नहीं है, मुह में रख करके, दो से तीन मिनट तक रख करके, और इसको बाहर मुह से बाहर निकाल देना है, और इसके बाद गरम पानी से मुझ को कुला करके बाहर निकाल देना है ये दिन में हम एक से दो बार कर सकते हैं अगर हमारा गला दर्द करता है और सूखी खासी आ रही है तो उस समय हमें भाप लेनी चाहिए तो पानी में पोधीना और अजमायन डाल करके दिन में एक बार हमें उसकी भाप लेनी चाहिए लाउंग के पाउडर को सहथ में मिला करके दो या तीन बार दिन में लेने से खासी और गले में जो खरास है वो ठीक हो जाती है ये सारे मैजर्स ड्राई कफ के लिए है सुखी खासी अगर है तो और निरंतर आती रहती है अगर ठीक नहीं हो रही है तो हमें फिर डाक्टर की राय लेनी चाहिए अगर यह सिम्टम्स हमें continuous बने हैं ठीक नहीं हो रहे हैं तो हमें डाक्टर की राय लेनी चाहिए ये सारे मेजर्स भारत के प्रिशिद्य बैद्य द्वारत दिये गए हैं और उनसे ये लेकर के किये गए हैं ये जरूरी नहीं है कि COVID-19 के वारेस इससे खतम हो जाएं लेकिन हमारा इमून सिस्टम मजबूत हो जाएगा जिससे हम अपने सरीर पार होने वाले दूसरे सिम्टम्स हैं उनको हम उससे बचाव रख सकते हैं ये जो प्रिवेंटिब मेजर्स बताए हैं इनको अपनी अपनी शुविधा नुशार इसकी समय अवधी को बढ़ा सकते हैं हर एक व्यक्ति का इमून सिस्टम अलग अलग होता है तो अपने शुविधा नुशार इसको आगे पीरेट को बढ़ा सकते हैं दूसरे उपाई ये हैं कि कम से कम दिन में आठ घंटे सोना है और खुल के हसना है स्ट्रेस को कम करना है इससे इमून सिस्टम मजबूत होता है आसा करता हूं कि आप लोग इस वीडियो को देख करके अपनी इमून सिस्टम को बढ़ाएंगे बच्चों और बुजर्गों का ख्याल रखेंगे और कोबिट 19 को हराएंगे जै हिंद जै भारत